Test for convergence और अदरवाइज ऑफ द सीरीज। आपको यहाँ पर दो सीरीज गिवन है, minus one raise to the power n with in product n and second is sine n pi upon three. तो यहाँ पर ये जो दो सीरीज गिवन है उसके convergence और डाइवर्जेंस के बारे में बात करी गई है। तो हम वन बाय वन करते हैं इसको। तो पहले जो हमें सीरीज गिवन है उसके अगर मैं टर्म्स देख देखता हूँ तो ये क्या है, माइनस वन प्लस टू, फिर थ्री रखेंगे तो माइनस साइन आएगा, फिर यहाँ पर थ्री, तो ऑल्टरनेटिंग पॉजिटिव और निगेटिव यहाँ पर टर्म्स आपकी आती जाएंगी इस तरह से। तो ये हमारा फर्स्ट के लिए है। और अगर मैं इसका sequence of partial sum S N की बात करता हूँ, यानी कि सीक्वेंस एस एन, जहां पर एस एन क्या है, सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम। तो यहाँ पर अगर मैं एस वन की बात करता हूँ तो वो आता है माइनस वन, एस टू की बात करता हूँ तो फर्स्ट टू टर्म का सम क्या हो जाएगा, प्लस वन, और अगर एस थ्री की बात करता हूँ तो फर्स्ट थ्री टर्म का सम कितना हो जाएगा, माइनस टू, और अगर मैं बात करता हूँ एस फोर की तो यहाँ पर आएगा ये प्लस टू एंड सो ऑन। तो यहाँ पर आपने देखा कि जो आपकी एस एन सीक्वेंस यहाँ से जनरेट हो रही है, मतलब सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम, तो यहाँ से क्या जनरेट हो रहा है, minus one plus one minus two plus two and so on. यहाँ पर अगर मैं इसकी दो सबसीक्वेंस बना लेता हूँ, एक नेगेटिव से और एक पॉजिटिव टर्म से, ये दो सबसीक्वेंस होंगी। तो ये जो सबसीक्वेंस होगी, एक जाएगी माइनस इन्फिनिटी को, एक जाएगी पॉजिटिव इन्फिनिटी को। तो यहाँ पर आप देखे देख ही रहे हैं कि ये जो सीक्वेंस है इसकी दो डिफरेंट लिमिट्स हैं और वो भी फाइनाइट नहीं है। तो यहाँ पर ये कन्वर्जेंट नहीं होगी, नॉट कन्वर्जेंट। साथ ही साथ ये bounded भी नहीं है, नॉट bounded, नॉट bounded. तो आप यहाँ से बता सकते हैं क्योंकि अगर कन्वर्जेंट होती तो bounded ये किसी ना किसी नंबर से होती। तो नॉट bounded है, not bounded, so not convergent. अगर इसका सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम ही bounded नहीं है या कन्वर्जेंट नहीं है तो सीरीज भी नहीं होगी, यानी कि सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम का जो बिहेवियर होता है वही सीरीज का होता है। अब बात करते हैं हम सेकंड की। तो जो सेकंड हमारी सीरीज है वो summation sine n pi upon three, ये है, एन वेरी कर रहा है आपका वन से इन्फिनिटी की ओर। तो अगर हम एन की जगह वन पुट करते हैं तो यहाँ पर पाई बाई थ्री यानी कि साइन सिक्सटी, तो इसका वैल्यू जो आएगा आपको साइन सिक्सटी का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू। ऐसे ही फिर यहाँ पर टू रखेंगे तो सिक्सटी टू ज़ा वन ट्वेंटी यानी कि नाइन्टी प्लस थर्टी कोस थर्टी, और कोस थर्टी का जो वैल्यू होता है क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में जाएगा और सेकंड में साइन पॉजिटिव होता है तो ये भी आपका आएगा रूट थ्री बाय टू। फिर साइन वन एट्टी, यहाँ पर साइन वन एट्टी जीरो होता है, आप लोग जानते ही हैं कि यहाँ पर आके वन एट्टी पर ये जीरो हो जाता है।
फिर आप इससे जाएंगे तो सारी निगेटिव वैल्यूज आएंगी, तो फिर से आपका जो आएगा यहाँ पर टर्म वो निगेटिव का आएगा। और यहाँ पर साइन 180 प्लस 60, साइन 180 प्लस 60 यानी कि साइन 60, और साइन 60 का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू, और वो निगेटिव में आएगा तो minus root three by two. फिर ऐसे ही यहाँ पर 120 हो जाएगा तो साइन 120 का वैल्यू हमने पहले ही निकाला था तो वो भी रूट थ्री बाई टू, और ये भी निगेटिव में आएगा। फिर यहाँ से ये टू पाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा ज़ीरो। तो आपने इस तरह से देखा कि ये जो टर्म्स आ रही हैं हमारी वो किस तरह से आ रही हैं, root three by two, three by two, zero, फिर minus three by two, minus three by two, zero, और इसी तरह से ये, अ, चलेंगी पॉजिटिव निगेटिव में, यानी कि आपका तीन तीन का सेट इस तरह से चल रहा है, root three by two, three by two, zero, minus three by two, minus three by two, zero, फिर से पॉजिटिव वाली आ जाएंगी और इसी तरह से मतलब ये सेट में चल रही है एक तरह से। तो आप अगर इसका सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम का बिहेवियर चेक करते हैं, क्योंकि उसी से हम बताएंगे कि इस सीरीज का बिहेवियर क्या है, तो यहाँ पर एस वन अगर मैं देखता हूँ तो इन दो का फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म ओनली यानी कि रूट थ्री बाई टू। अगर मैं एस टू देखता हूँ यानी कि फर्स्ट टू टर्म का सम यानी कि रूट थ्री, क्योंकि ये root three by two, root three by two, तो यानी कि रूट थ्री, और फर्स्ट थ्री का सम देखता हूँ तो वो क्या हो जाएगा, वो भी रूट थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर, आ, अगर मैं एस फोर देखता हूँ, एस फोर क्या मिलेगा मुझको, यहाँ से एक कैंसिल हो जाएगा तो ये मिलेगा मुझको रूट थ्री बाई टू। तो और एस फाइव अगर मैं चेक करता हूँ तो यहाँ पर ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये जीरो हो जाएगा एस फाइव। तो आपने देखा इसका जो चल रहा है वो क्या च-, किस तरह से आपका चलेगा, जो आपके एस एन सीक्वेंस यहाँ से जनरेट होगी सेकंड के लिए, सेकंड के लिए जो एस एन सीक्वेंस होगी वो होगी root three by two, root three, root three और फिर रूट थ्री बाई टू, फिर जीरो, इस तरह से चलेगा। और यही टर्म्स आपस में मतलब बार-बार रिपीट होती चली जाएंगी। तो ये आपका सीक्वेंस है, सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम। तो जो सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम से जो सीक्वेंस यहाँ से बनी है वो कुछ इस तरह से बन रही है। अगर मैं इसके limit superior, limit superior, limit superior क्या होगा, infimum of, uh, supremum of S N, और सुप्रीमम इसका क्या है रूट थ्री, इस सेट का सुप्रीमम क्या है रूट थ्री, और रूट थ्री का इन्फीमम क्योंकि कांस्टेंट है तो ये रूट थ्री ही आ जाएगा। ऐसे ही लिमिट इंफीरियर क्या हो जाएगा इसका, लिमिट इंफीरियर यहां पर आएगा ये जीरो, क्योंकि ये क्या होगा, infim, uh, supremum of, supremum of infimum values, infimum of S N, और इन्फिमम क्या है इसका जीरो, इस सेट का इन्फिमम क्या है जीरो, और इसका जीरो जीरो का सुप्रीमम क्या हो जाएगा जीरो ही। तो लिमिट सुपीरियर, सुपीरियर और इंफीरियर इसके दोनों डिफरेंट है, ठीक है। अगर ये कन्वर्जेंट होती, अगर ये सीरीज कन्वर्जेंट होती तो इसके लिमिट सुपीरियर और लिमिट इंफीरियर सेम होते, लिमिट इंफीरियर, क्योंकि अगर कोई सीरीज या सीक्वेंस, अ, कन्वर्जेंट होते, क्योंकि हम तो यहाँ पर एस एन की बात कर रहे हैं, यहाँ पर एस एन की बात कर रहे हैं, तो ये सीक्वेंस है, तो सीक्वेंस के लिए अगर वो सीक्वेंस कन्वर्जेंट है तो लिमिट सुपीरियर और इंफीरियर जो होती है लिमिट को अप्रोच करती है, जो लिमिटिंग वैल्यू होती है सीक्वेंस की, और यहाँ पर वो डिफरेंट वैल्यूज को अप्रोच कर रही है, तो यानी कि यहाँ पर जो दिया था ये कन्वर्जेंट नहीं है। तो यहाँ पर ना तो फर्स्ट वाली कन्वर्जेंट है ना ही सेकंड, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर नाइदर फर्स्ट वन, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ neither first one, first one nor second convergent.